हिंदु दर्म में महिलाओं के लिए नारियल फोड़ना क्यों है वर्जित नारियल यह ऐसा फल है जो सभी को लुभाता है इसे देखकर पूजन कारिक्रम या शुबह प्रसंग की याद आने लगती है किसी भी देवी देवता की पूजा नारियल के बिना अथूरी मानी जाती है किसी भी देवी देवता की यदी भगवान को नारियल चढ़ाया जाये तो धनसंबंधी समस्याएं दूर हो जाती है लेकिन क्या कभी सोचा है कि महिलाएं नारियल क्यों नहीं फोड़ती है दरसल इसके पीछे एक बज़े है नारियल एक भीज का रूप है और इसको महिलाओं की प्रजनन ख्रमता से जोड़ कर देखा जाता है इसलिए महिलाओं द्वारा नारियल को फोड़ना अशुब माना गया है आपने अक्सर मंदिर में देखा होगा कि नारियल को या तो पंडित जी या फिर कोई पुरुष्ट ही फोड़ता है महलाओ को नारियल फोड़ने का अधिकार हिंदू दर्म में नहीं दिया गया है क्या आपके मन में कभी ऐसा प्रशन उठा है कि जब हम महलाओ को लक्षमी का दरजा देते हैं तो उनका नारियल फोड़ने से अधिकार क्यूं चीन लेते हैं? इसके पीछे भी राज है आईए जानते हैं इसके बारे में नारियल के पीछे भी एक अथा छुपी हुई है वह यह है कि ब्रह्महा रिशी विश्वामित्र ने विश्व का निर्मान करने से पहले नारियल का निर्मान किया था यह मानव का प्रतिरूप माना गया था नारियल को श्रीफल चढ़ाने के बाद पुरुष ही इसे फोड़ते हैं अलाकि इसके बारे में ना तो कहीं लिखा गया है और ना ही देवी देवताओं ने इससे जुड़े निर्देश कभी दिये हैं यह सबसामाजिक मायताओं और विश्वास के चलते बरसों से हमारे रीती रिवाज का हिस्सा बना हुआ है